तो अभी से पहले हमने बहुत सारी चीज़ें सीखी हैं Simple Harmonic Motion के बारे में, जिसमें हमने देखा कि उसका डिस्प्लेसमेंट का जो है वो इक्वेशन क्या होता है, उसके वेलोसिटी का इक्वेशन क्या होता है, उसके एसेलरेशन का इक्वेशन क्या होता है, Simple Harmonic Motion होता क्या है, यानी कि कहते किसको है Simple Harmonic Motion, ये सारी चीज़ें हमने अभी इससे पहले वाले दो लेक्चर में हम लोगों ने ये सब डिस्कस हमने किया हुआ है सब चीज़। आज हम डिस्कस करेंगे कि Simple Harmonic Motion जब आपका हो रहा होता है Simple Harmonic Motion में, तो उसके कुछ टर्म्स हैं जिसको हम लोग जो है कि सॉल्व करते हैं, पहले भी सॉल्व किए हुए हैं, लेकिन आज थोड़ा सा हम उसके कुछ टर्मिनोलॉजी को और भी थोड़ा हम देखेंगे। उसको देखने से पहले, समझने से पहले एक दो टर्म और हम आपको एक्सप्लेन कर दें, जो कि हम एम्पलीट्यूड की बात किए थे Simple Harmonic Motion में एम्पलीट्यूड का मीनिंग क्या होता है। मान लीजिए कि यहाँ से एक पेंडुलम है जो ऐसे नीचे ये ये पेंडुलम है, ये पेंडुलम यहाँ पे है। इस जगह से क्या हो रहा है, हमारा पेंडुलम है, ये घड़ी, ये इसका ये वाला वाल से ये कनेक्टेड है, ऐसे है, यहाँ पे बंधा हुआ है। और ये पेंडुलम क्या है, घूम करके ये यहाँ पे आता है, ये पेंडुलम का बॉब जो है ये यहाँ आता है, ऐसे जाता है, यहाँ तक आता है, ये लाइन ये हो गया आपका, ऐसे आता है, फिर यहाँ से वापस होता है और ये यहाँ आता है और ये वाला लाइन आपको ये रहा ऐसे, ये जाता है इस तरह से। तो ये बॉब जो है आपका इस जगह से चलता है, यहाँ जाता है, फिर वापस यहाँ आता है, फिर यहाँ जाता है, फिर यहाँ आता है, फिर यहाँ जाता है। इस तरीके से ये आपका जो है ये पेंडुलम है, ये क्या करता है, ये ऑसिलेट करता रहता है इस तरह से। यानी कि दो पॉइंट है, इसको मान लिया जाए कि अगर ये ए है, इसको मान लिया जाए कि ये बी है, इसको मान लिया जाए कि ये सी है। तो ये तीन पॉइंट हमने आपको दिखाया है यहाँ पर, A B and C point दिखाया है। ये तीन पॉइंट आपके हैं यहाँ पे, okay, A B and C तीन पॉइंट है। ये सी वाला जो पॉइंट है, इस पॉइंट को कहा जाता है, this point is called mean position, this is called mean position, this is called mean position. और ये सी से जब यहाँ बी पे गया, ये बी क्या है, एक्सट्रीम पोजीशन है, एक्सट्रीम पोजीशन, यानी अब इसके आगे ये नहीं जाएगा। This B is extreme position and A is also extreme position. ये सारे आपके एक्सट्रीम पोजीशन है। बी एंड ए जो है बोथ आर एक्सट्रीम पोजीशन, यानी कि ये बॉब ज्यादा से ज्यादा यहाँ तक जाएगा, फिर यहाँ से वापस होके यहाँ आएगा, फिर यहाँ जाएगा, फिर यहाँ से वापस होके यहाँ आएगा। अब इसके कंडीशन में अब हमें अगर time period का डिफिनेशन यहाँ अगर डिफाइन करना पड़े, time period क्या होता है, पहले भी हम कर चुके हैं आपको डिफिनेशन, यहाँ भी एक बार और, ये जो है जो घड़ी में लगी होती है, ये पेंडुलम वाली घड़ी है ये, तो सपोज करो कि मान लो कि ये अभी सी पोजीशन पे था, एक time period का क्या मतलब होता है हम आपको समझाते हैं। मान लीजिए at this point this bob is at C, मान लीजिए ये सी पे है, तो सी से इधर जाने को तैयार है बी के तरफ, तो सी से बी के तरफ गया, यहाँ गया, थोड़े देर के लिए यहाँ मोमेंटरली ये रुकेगा, फिर यहाँ से ऐसे होके बैक होगा, फिर सी पे आएगा, फिर जो है सी से जाके यहाँ पे ए पे आएगा और फिर ए से सी पे बैक हो जाएगा। यानी सी से बी गया, बी से सी आया, ऐसे किया ये सी से बी गया, फिर बी से सी आया, सी से बी गया, बी से सी आया, फिर सी से ए गया, फिर ए से सी आया, यानी सी से बी गया, बी से फिर सी आया, सी से ए गया, ए से फिर सी आ गया, अब फिर ये बी के तरफ जाने को तैयार है। तो ये जितना ये टाइम लगेगा, this is called time period, इसी को एक time period कहेंगे, this is called one time period. यानी कि ये जो कंडीशन पूरा हुआ, यहाँ से यहाँ से ऐसे गया, ऐसे आया, फिर ऐसे गया, फिर ऐसे आया, इसको ही एक सेकेंड कहते हैं, इसका एक time period कहते हैं। जो घड़ी में एक सेकेंड के लिए सेट करते हैं इसको, ये वही होता है। वन सेकेंड का मतलब है सी से बी तक जाना, बी से सी तक जाना, फिर सी से ए तक जाना, ए से फिर सी तक जब आ गया तो ये एक time period कहलाएगा। अब मान लो कि कोई कहे कि नहीं हम बी से चूने, चूज करेंगे, ठीक है बी से चूज करिए। ये अगर ये बी पे होता तब कैसे time period बताते, अगर ये बी पे होता तो बी से कहाँ है जाने को ये तैयार है सी के तरफ, ये बी से कहाँ जाएगा सी के तरफ गया, फिर सी से कहाँ जाएगा ए के तरफ जाएगा, सी से फिर गया ए के तरफ, ए से अब लौटेगा, ए से लौट के फिर कहाँ आएगा सी के तरफ आएगा, सी पे आएगा, सी से फिर कहाँ चला जाएगा बी पे चला जाएगा। तो ये पूरा मिला करके this is called whole time, एक time period कहलाएगा ये, इसी को time period कहते हैं। Time period का कंफ्यूज, ये ध्यान से अच्छे से समझना है। ये time period जहाँ से शुरू हो फिर वही जो है आने को तैयार है ये, जैसे कल हमने साइन के वेव फॉर्म में बताया था आपको, ऐसा वेव फॉर्म लिया था इस तरीके से ये, तो यहाँ से जीरो से चला, इधर जाने को तैयार है, यहाँ मैक्सिमम पहुँचा, एक्सट्रीम ये मैक्सिमम हो गया पीक वैल्यू। तो इसको अगर ये, ये मीन पोजीशन है, मीन्स के अगर इसको हम जीरो वाला मान लें मीन पोजीशन को, स्टार्टिंग लाइन को, तो बी पे चला गया, यानी ये मैक्सिमम वैल्यू यहाँ पे पहुँच गया, इसको कहेंगे एम्पलीट्यूड, ये हाईएस्ट डिस्प्लेसमेंट हो गया फ्रॉम द मीन पोजीशन। अब उसके बाद फिर क्या है, ये इधर से लौटने को तैयार है, अब डिस्प्लेसमेंट इसका घट रहा है, तो घटते घटते क्या हो जाएगा, जीरो आ जाएगा, यानी कि फिर ये मीन पोजीशन पे आ चुका है। सी से चला, कहाँ पहुँचा, ये बी पे गया, फिर बी से कहाँ आ गया, सी को आ गया है ये, सी से चला बी को गया, बी से फिर सी को आ गया मीन पोजीशन में। अब सी से फिर किधर जाने को है, ए को पहुंचा, ये, ये मैक्सिमम चला गया, निगेटिव डायरेक्शन में जाएगा, इधर डिस्प्लेसमेंट पॉजिटिव है तो इधर निगेटिव होगा। फिर ए से इधर आने लगेगा, आते आते फिर क्या हो जाएगा यहाँ पे, फिर ये सी पे आ गया, फिर ये हो गया जीरो वाला पोजीशन हो गया, यानी जीरो से चला, देखो यहाँ भी जीरो आया है, लेकिन ये time period नहीं कहलाएगा, क्योंकि इधर मोशन का डायरेक्शन ऐसे था, यहाँ मोशन का डायरेक्शन ऐसे है, अपोजिट में है ये। यानी कि देखो ध्यान से, सी से बी के तरफ गया, डायरेक्शन ऑफ मोशन कैसे है, इस तरफ है। फिर बी से सी आया, सी से ए के तरफ जाया, डायरेक्शन ऑफ मोशन ऐसे हो गया। फिर ए गया, ए से सी आएगा, अब सी से इधर जाने को तैयार है, ये सी पे आ गया ये जगह, अब फिर वैसे ही पोजीशन में ये जाने को तैयार है, तो अब यहाँ से यहाँ तक जो टाइम लगेगा that is called a time period, इसको कहा जाता है time period, और यहाँ ये टू पाई होता है, यानी एक कंप्लीट साइकिल ये ट्रेवल कर चुका होगा सी से। इसी चीज को ये ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ऐसे करते हैं इसको। अब आप ध्यान से और भी बात इसमें समझिए, बड़ी कंसेप्चुअल बात सब है ये सब। जब ये ऑब्जेक्ट सी पे होगा तो इसका डिस्प्लेसमेंट कितना है, मीन पोजीशन है, यानी x इक्वल टू जीरो है। तो जब डिस्प्लेसमेंट है ही नहीं तो इस कंडीशन में इसका हम पोटेंशियल एनर्जी क्या करेंगे कि ये हमारा जीरो हो जाएगा। यही रेफरेंस लाइन यहाँ लेते हैं, यहाँ पोटेंशियल एनर्जी जीरो है बट काइनेटिक एनर्जी यहाँ पे क्या होगा, will be maximum. यहाँ काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम हो जाएगा, पोटेंशियल एनर्जी जीरो, क्योंकि दोनों का सम क्या होना चाहिए, कांस्टेंट होना चाहिए। इसी को हम लोग mechanical energy कहते हैं ना, potential energy plus kinetic energy, इसका सम क्या होता है, कांस्टेंट होता है। This sum is constant. तो अगर पोटेंशियल एनर्जी जीरो है तो काइनेटिक एनर्जी क्या होगा, मैक्सिमम होगा। तो यहाँ पे इस जगह पे potential energy zero and kinetic energy maximum. अब इस एक्सट्रीम पोजीशन पे ये हमारी बात हुई है सी पोजीशन के लिए, this is for C position, ये हमारा सी पोजीशन पे बात हुई है।
ये हमारा सी पोजीशन की बात हुई है। ये आपको ये हो गया सी पोजीशन। अब देखिए जैसे ही आप बी पे पहुँचेंगे, बी पोजीशन के लिए, बी के लिए बात करते हैं, बी पे ये थोड़े देर के लिए रुका है ये, तो डिस्प्लेसमेंट इसका क्या हो गया है, यहाँ पे मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट है, तो इसका पोटेंशियल एनर्जी बी पे क्या हो जाएगा, मैक्सिमम, प्लस काइनेटिक एनर्जी क्या हो जाएगा यहाँ पे, जीरो हो जाएगा। बी पोजीशन पे काइनेटिक एनर्जी जीरो हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे बी पे वेलोसिटी क्या है, जीरो है बी पे। डिस्प्लेसमेंट क्या है इसका, मैक्सिमम है, इसीलिए पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम होगा, और इस दोनों का सम क्या हो गया, कांस्टेंट रहा। यानी देखो यहाँ पे ए सी पे potential energy zero, kinetic energy maximum, B पे potential energy maximum, kinetic energy zero, क्योंकि यहाँ वेलोसिटी जीरो है। और इस सी और बी के बीच कहीं भी रहेगा तो दोनों रहेगा, एक कोई भी पार्ट इसमें जीरो नहीं होगा, यहाँ हो, इस जगह हो, इस जगह हो, कहीं भी हो, तो दोनों का सम होगा, कोई एक ज्यादा होगा, कोई एक कम हो सकता है, हो सकता है दोनों बराबर भी हो जाए कहीं पे, ये भी हो सकता है। बट ये एक्सट्रीम पोजीशन है, जैसे यहाँ भी अगर ये आ गया तो यहाँ पे क्या होगा, काइनेटिक एनर्जी आपका जीरो होगा ए पे, ये बी के लिए और ए के लिए दोनों के लिए सेम चीज है, ये दोनों के लिए सेम होगा। तो इससे पोटेंशियल एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी क्या हो गया। अब यही पोटेंशियल एनर्जी क्या होता है, जब यहाँ मैक्सिमम है तो ये कम होते, ये यहाँ पे मिनिमम है potential energy, kinetic energy maximum है, तो स्पीड घटते घटते यहाँ जीरो हो गया, तो ये काइनेटिक एनर्जी जाएगा कहाँ, वही काइनेटिक एनर्जी इसके पोटेंशियल एनर्जी में स्टोर हो जाता है। और जब यहाँ स्टोर हो गया, अब यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम हो गया, तो जब यहाँ से ये चलेगा तो पोटेंशियल एनर्जी इसका घटने लगेगा और काइनेटिक एनर्जी बढ़ने लगेगा। तो इसका जब हम अगर एक प्लॉट भी खींचे पोटेंशियल और काइनेटिक एनर्जी का, तो जो है अभी हम थोड़ी देर में इसका प्लॉट भी खींचेंगे पोटेंशियल और काइनेटिक एनर्जी का। उसको समझने से पहले हम एक एग्जाम्पल और आपको अभी एक एग्जाम्पल देते हैं, numerical देते हैं, उससे समझिए इस चीजों को। देखिए क्या कह रहा है, a particle of mass 0.5 kg execute simple harmonic motion under a force, force equal to क्या दिया हुआ है, 50 न्यूटन पर मीटर एक्स दिया हुआ है। ये मल्टीप्लाई ये होता है फोर्स जो हम निकाल, इसका मतलब क्या है कि ये फोर्स कैसा है, स्प्रिंग वाला फोर्स है ये। ये फोर्स जो है स्प्रिंग में ही तो F equal to K X होता है या माइनस के एक्स होता है। तो इसका मतलब है कि ये के का वैल्यू यहाँ आपको दे रखा है, वो है 50 न्यूटन पर मीटर दे रखा है के का वैल्यू, ये के दे नोन है हमारे पास। If it crosses the centre of oscillation with a speed, यही सेंटर ऑफ ऑसिलेशन है, ये बीच वाला जो पोजीशन होता है, अभी हमने जो खींचा था आपको, ये इधर है और ये वाला जो है ये इधर है। तो ये जब सेंटर ऑफ ऑसिलेशन को ये क्रॉस करता है यहाँ पर, तो इसका स्पीड रहता है 10 मीटर पर सेकेंड, ये दिया रखा है।
ओके, अब पूछ रहा है इसका एम्पलीट्यूड बताइए, यानी यहाँ से जब यहाँ पहुंचेगा तो ये वाला डिस्टेंस कितना ये ट्रेवल करेगा, यही तो एम्पलीट्यूड कहलाएगा यहाँ से यहाँ। तो अब जब ये सेंटर पे होगा, यहाँ पे देखिए, तो यहाँ पे टोटल एनर्जी की हम बात करेंगे, total energy at the centre, total energy at the centre बताइए क्या होगा, total energy at the centre क्या हो जाएगा, kinetic energy plus potential energy. तो पोटेंशियल एनर्जी सेंटर पे अभी बताए हैं ऊपर जीरो हो गया, काइनेटिक एनर्जी लिखेंगे half m into V square, mass दे रखा है, वेलोसिटी दे रखा है, तो काइनेटिक एनर्जी निकल जाएगा सेंटर पे, सेंटर या इसको आप ए मान लीजिए। उसी तरह से जब हम एनर्जी बी पे लिखेंगे तो वो भी टोटल एनर्जी उसका उतना ही होगा, क्योंकि इसमें कोई फ्रिक्शन वगैरह नहीं है। तो अब लिखेंगे टोटल एनर्जी एट बी, वो क्या लिखेंगे, जैसे ये बी पे पहुंचेगा, ये बी पे पहुंचेगा तो उस समय कंडीशन क्या होगा कि इसका वी क्या हो जाएगा, यहाँ पे जीरो हो जाएगा, तो काइनेटिक एनर्जी हो गया जीरो प्लस पोटेंशियल एनर्जी क्या लिखेंगे, half K into X square होता है। ये पढ़े थे ना स्प्रिंग वाले केस में, ये स्प्रिंग का फोर्स है, ये हमने आपको पेंडुलम से समझाया, बात एक ही है। ये इस तरह का था ना, ये स्प्रिंग वाले में हमने पोटेंशियल एनर्जी निकाला था कि इसको ऐसे खींच देंगे तो इसमें जो पोटेंशियल एनर्जी जो होगा वो कितना होता था, हाफ के एक्स स्क्वायर होता है। और जब ये यहाँ चला है, यहाँ से यहाँ गया है, तो ये क्या है, मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट है ना, तो एक्स का वैल्यू को क्या कर देंगे, यहाँ एम्पलीट्यूड लिख देंगे, one by two K into A square हो जाएगा। ए is the amplitude, ए क्या है यहाँ हमारा एम्पलीट्यूड है। मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट को ए से लिखते हैं, ये ए मीन पोजीशन वाला नहीं, एम्पलीट्यूड को ए से लिखते हैं। अब ये दोनों को क्या कर देंगे, इक्वेट कर देंगे, तो half M V square equal to one by two K A square. Half से हाफ कैंसिल हो गया, एम का वैल्यू कितना दे रखा है आपका, 0.5 के जी दे रखा है, वेलोसिटी यहाँ दे रखा है 10, तो 10 इंटू टेन हो गया। के का वैल्यू अभी यहाँ से निकाले हैं 50 न्यूटन मीटर, 50 हो गया इंटू ए स्क्वायर हो गया। तो इसको अब आप सॉल्व कर लीजिए। तो इसको जब सॉल्व करेंगे तो देखिए क्या हो जाएगा, ये पॉइंट से ये जीरो कैंसिल हो जाएगा, ये भी 50 हो जाएगा। अब 50 इंटू फिफ्टी कैंसिल हो गया तो ए स्क्वायर इक्वल टू हो गया 1, so A will be वन मीटर यानी यहाँ से ही मैक्सिमम डिस्टेंस जो जाएगा वन मीटर जाएगा। एक्चुअली ये इस तरह का था, हमने आपको पेंडुलम से समझाया, ये इस तरह का था। एक साइड इसका क्या है, फिक्स वाल में हमने इसको ये कर दिया है और इसको क्या किया, खींच के ऐसे छोड़ दिया गया। ये अभी मीन पोजीशन पे था x equal to zero पे, तो खींचा गया यहाँ पे, तो मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट जो यहाँ से चला यही वाला x equal to ए है। और फिर जब यहाँ लाएँगे इसको और यहाँ से जब हम इसको छोड़ देंगे तो मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट इधर भी जो है x equal to ए ही जाएगा। यानी यहाँ से ये x equal to ए इधर जाएगा और x equal to ए इधर जाएगा। इस तरह से ये क्या करेगा, ऑसिलेट करेगा ये अपने मीन पोजीशन के बीच। यहाँ पे इसका potential energy zero, kinetic energy maximum, यहाँ पे इसका potential energy maximum, kinetic energy zero. लेकिन इस दोनों के जगह पे इसके बीच में दोनों होगा, पोटेंशियल और काइनेटिक एनर्जी। यहाँ भी पोटेंशियल काइनेटिक इसके बीच में होगा, लेकिन एक्सट्रीम पोजीशन पे ये वाला जो है सिर्फ यहाँ पे पोटेंशियल है, यहाँ भी पोटेंशियल है, और ये मीन पोजीशन पे सिर्फ काइनेटिक है, पोटेंशियल जीरो है। तो ये आपको एम्पलीट्यूड का वैल्यू निकल गया, जिसको हम लोग ए कहते हैं, which is known as amplitude. इसको एम्पलीट्यूड कहते हैं। और एम्पलीट्यूड दोनों साइड में क्या होता है, सेम होता है। इधर भी ए ही होगा और इधर साइड में भी जाएगा तो वो भी ए ही होगा, लेकिन नीचे वाले को हम लोग माइनस ए कह देते हैं, इधर से पॉजिटिव ए और इधर से निगेटिव ए कहते हैं। तो ये आपका एम्पलीट्यूड का डिफिनेशन है। एक चीज और हम निकाले थे आपको, अगर याद हो, इससे पहले ओमेगा जो था, जो सॉल्यूशन जब हम निकाले थे डिफरेंशियल इक्वेशन का, x double dash plus k by m into x equal to zero था, तो यहाँ से हमारे पास एक टर्म आया था ओमेगा जो है, ओमेगा स्क्वायर एक टर्म निकला था हमारे पास, और अगर वो याद हो तो ओमेगा स्क्वायर क्या आता था, omega square equal to k by m आया था, या omega equal to root under k by m आया था। अब इस ओमेगा का वैल्यू हम क्या लिखे थे, अगर याद हो तो टू पाई इंटू एफ भी लिखे थे, ये root under k by m हो गया। के क्या है, स्प्रिंग कांस्टेंट है, एम है मास, और तो ये फ्रीक्वेंसी हमारा हो जाएगा one by two pi root under k by m. ये भी फॉर्मूला जो है हमको बहुत यूजफुल फॉर्मूला है और बहुत जगह ये यूज होता है। इसको हम लोग कहते हैं फ्रीक्वेंसी। और time period की अगर बात हो, फ्रीक्वेंसी को अगर हम time period में कन्वर्ट करना चाहेंगे तो इसका भी रिलेशन जानते हैं। time period क्या होता है कि फ्रीक्वेंसी इक्वल टू होता है ना वन बाई time period, तो time period हो जाएगा वन बाई फ्रीक्वेंसी। अब फ्रीक्वेंसी के जगह पे ये वैल्यू डाल दो यहाँ पे, तो ये डालेंगे तो one by वन बाई एफ कर, वन बाई फ्रीक्वेंसी का वैल्यू क्या है, root under K by M, और ये नीचे टू पाई हो जाएगा तो ये ऊपर चला जाएगा, तो ये टू पाई हो जाएगा यहाँ पे, और ये एम ऊपर चला जाएगा तो two pi multiplied by root under M by K हो जाएगा ये। तो ये time period ऐसे हो गया। ये जस्ट इसको उल्टा कर दिए, इस फ्रीक्वेंसी को उलट दिए हैं तो टू पाई ऊपर चला जाएगा, एम भी ऊपर चला जाएगा और के नीचे आ जाएगा। तो ये दो रिलेशन है time period निकालने का और फ्रीक्वेंसी निकालने का। इस पर भी एक हम क्वेश्चन देख लेते हैं आगे बढ़ने से पहले, इसी फॉर्मूले पे बताएँगे। तो कर लिया, यानी कि पार्टिकल है, मास है 200 ग्राम है, और ये Simple Harmonic Motion बता रहा है। रेस्टोरिंग फोर्स आपको ये दे रखा है, एस, इसका स्प्रिंग कांस्टेंट दे रखा है, फोर्स नहीं, 80, यानी कि ये के का वैल्यू दे रखा है। तो time period का जो है फॉर्मूला अभी लिखे हैं, टू पाई अंडर रूट क्या था, एम बाई के था ना, या के by M,
M by K.
M by K था ना, ठीक है ना। अब इसमें सब वैल्यू पुट कर दिए होंगे आप। पाई का वैल्यू 3.14 ले लेना है, इंटू मास का वैल्यू है, इसको केजी में बदल दिए होंगे, 0.2 divided by K is 80। अब इसको सॉल्व करके ये आपका आ गया होगा 0.31 सेकेंड, यानी इसका time period जो है 0.31 सेकेंड है। और इस, अ, अ, को ये हमारा time period निकल गया। अब देखिए एक चीज और था, अ, मुझे बताना था इसमें, टाइम कौन, ये फेज डिफरेंस क्या होता है। फेज डिफरेंस जिसको हमने फाई लिखा था, अ, जो इक्वेशन था, फेज कांस्टेंट था या फेज डिफरेंस था, जो भी था, जो हमने इक्वेशन लिखा था कल, x equal to A cos omega t plus phi, ये इसी को कहे थे फेज कांस्टेंट या फेज डिफरेंस, ये कहे थे। पाथ डिफरेंस के टर्म में मैंने इसको एक्सप्लेन किया था आपको। ये कहीं कहीं किसी किसी बुक में ये ए कॉस ओमेगा टी भी लिखा हो सकता है एक्स, और x equal to A sine omega t plus phi भी हो सकता है। इसमें दोनों का जो रिजल्ट होगा वो एक ही आता है, कोई अलग नहीं होगा। दोनों का से जब वेलोसिटी निकालेंगे इस डिस्प्लेसमेंट से इस, तो वही वही आएगा। थोड़ा सा इसमें साइन का फर्क पड़ जाएगा, इसमें निगेटिव हो जाएगा, इसमें इसका, इसके हिसाब से वेलोसिटी निकालेंगे तो v equal to d x by d t हो जाएगा। इस इक्वेशन को अगर डिफरेंशिएट करेंगे तो a omega cos omega t plus phi हो जाएगा। और इसके हिसाब से जब जो हम निकाले थे ये इसके हिसाब से, तो वेलोसिटी का वैल्यू होता था minus a omega sine Omega t plus phi होता ये आता था। अब अगर फिर इसको एक बार और डिफ्रेंशिएट करेंगे इस वाले टर्म को, ये इससे जो वेलोसिटी ये निकल के आया, इस टर्म को डिफ्रेंशिएट करिए यहाँ से लेके तो इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो एसेलरेशन निकल जाएगा। और कॉस का डिफ्रेंशिएशन माइनस साइन होता है तो ये minus A omega square into sine omega t plus phi हो जाएगा। और इसको जब हम इसको ये वाला जो है, अगर हम इसको x माने हुए हैं तो ये वाला टोटल चीज देखेंगे यहाँ पे तो ये ये, ये हमारा क्या हो जाएगा, x हो जाएगा ना ये, तो minus omega square into x हो जाएगा, एसेलरेशन ये आ जाएगा हमारा। अगर इसको भी डिफ्रेंशिएट करके देखेंगे ये वाले पार्ट को, इसको हम किए हुए थे उस समय भी एसेलरेशन यही आया था। तो डिस्प्लेसमेंट को चाहे आप कॉस के फॉर्म में लें या साइन के फॉर्म में लें, रिजल्टेंट एक ही आएगा, एसेलरेशन पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है, वो दोनों के केस में सेम आता है। अब हमारी बात है यहाँ की फेज डिफरेंस का क्या मीनिंग है, इसमें ये समझिए फाई का क्या मीनिंग है फेज डिफरेंस का। सपोज करिए कि आपके पास जो है कि एक हम ग्राफ ऐसा खींचते हैं, ये ये एक लाइन है हमारे पास, एक सीधा लाइन खींच देते हैं पहले, ये एक सीधा लाइन है, एक लाइन और खींच देते हैं यहां से, ये है। इसको अब हम क्या करते हैं कि इसको जो है इस जगह से ये मान, ये आप मान लीजिए इसको आप जो है ये वाला ऐसा है, ये है वाई एक्सिस है और ये आपका ये भी जो है वाई एक्सिस है, ठीक है। तो अब क्या है कि इसको हम यहां से एक वेव को हम शुरू करते हैं, ये इस तरीके से ये चलता है। दूसरा एक हम शुरू करते हैं यहां से, यहां से शुरू करते हैं, ये ऐसे हो करके ऐसे ऐसे और ऐसे चलता है। हालांकि ये सब बराबर होना चाहिए, बिल्कुल आइडेंटिकल होना चाहिए, ये ऐसे चलता है। तो ये जब ये मान लिया अगर टाइम है तो ये जीरो पे इसका मैग्नीट्यूड कितना है, जीरो है, और यहाँ टाइम जब जीरो है तो इसका मैग्नीट्यूड ये मैक्सिमम है। यानी अगर इसको हम पीछे की तरफ बढ़ाते ऐसे ऐसे बढ़ाया जाता है इसको, तो ये वाला जो डिफरेंस दिख रहा है, ये जितना डिफरेंस है यही आपका फाई है। यानी टाइम जब हम जीरो डाल रहे हैं तो उस समय तो ये जीरो नहीं है, ये मैक्सिमम है, ये टाइम जीरो पे जीरो है। तो डिफरेंस कितने का आ रहा है, अगर इसको हम पीछे बढ़ाते तो जीरो आ जाता है यहाँ पे, तो इसी को हम फेज डिफरेंस कहेंगे। यानी ये फाई जो है इस दोनों के बीच का क्या है, ये फेज डिफरेंस है। इसके लिए कैलकुलेशन में बहुत कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। अब ये।